आज आपको प्रेट में नजर आ रहा होगा कि मैंने क्या रखा है अगर आपको नहीं पता तो बताती चलूँ यह अंजीर है मैं आपको निकाती यह देखिए जोके बहुत ही फाइदेमंद है इसे जन्नत का फल भी कहा जाता है जोके चेस्ट इंफेक्शन के लिए और हर तरह की बीमारियों के लिए बहुत मुफ़ीद है तो आज की मैं अपनी इस वीडियो में आपको इसके फावाइद बताऊंगी और इसको इसको इस्तमाल कैसे करना है इसका तरीका बताऊंगी आजकल चेस्ट इंफेक्शन बहुत बड़ा हुआ है और इन सब के लिए मैडिसन्स खाएं तो फिर मेडे के प्रॉब्लम्स हो जाते हैं दूसरी प्रॉब्लम्स हो जाती हैं मतलब के मजीद नहीं से नहीं प्रॉब्लम्स क्रियेट होती जाती हैं कि आपको फिर साथ दूसरी मैडिसन्स भी खानी बढ़ती है तो इसलिए बहतरी है कि आप सब मैडिसन्स को छ के लिए दमे के मरीज के लिए अलर्जी रेशा वगरा जो होता है सीने का कैंसर इन सब के लिए बहुत ही बहतरी नहीं इसलिए इसलिए अंजीर जो है यह खूं की कमी को भी पूरा करता है खूं को साफ करता है और यह इसके एलाव यह बड़े ओउए पेट के लिए बहुत ही जादा में मुद्वीत है अगर आपका वजन बढ़ गया हो तो ऐसके लिए पर जो hacia जाय के साथ लिए जाये तो यह बहुत ही जादा मुद्वीत है तो इसके लावा मेर्दे की तजाबिए, पट्टों का और जोडों के दर्द के लिए खुश्की के लिए, अनजीर एक बहुत ही बेमिसाल है इसके के लावा इसक जिसे लेखंगे जैसे के इसके जिसन गुमारी लिए ये इसके लीचे ये अनधर पर सकरwe ये इसके जीचे जिसे ले ले लेजये और ये इसके अंदर चुटे-चुटे से दाने आपको नगर हे और यदों के बहुत न्यूजीद हैं तो बहुत मिद्वेत o इसे आप इसके इसके का इसके इसके का थाँ सकते हैं आपने इसको भी गोकर ही खानी है चाहे जितून में भी गोकर रख दे रात को या पानी में भी गोकर रख दे या दूथ में क्योंकि यह इसकी तसीर गरम होती है इस वजह से सुफ Here's उमीद है आपको मेरे आज की वीडियो पसंद आई होगी फिर मुलाकात होगी अगले व्लोग में आप इसको इसको इस्तमाल करियेगा और मुझे कमेंट सेक्षिन में जरूर बटाईगा कर आपको इसस सफ़ाएं हसिल हुआ है है यह नहीं फिर मुलाकात होगी अगले व्लोग में मजीद अच्छी अच्छी ऐसी ही वीडियो के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब वीडियो को लाइक और शेयर करना आपने बिल्कल भी मत नहीं बूलना फिर मुलाकात होगी अगले व्लोग में तब तक के लिए अच्छी अच्छी